नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता दें, क्योंकि बिहार के उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ तेजस्वी यादव इस समय Delhi दौरे पर हैं और अलग अलग नेताओं से मुलाकात की जा रही है, अलग अलग पार्टियों के नेताओं से मुलाकात की जा रही है। और ये क्यों की जा रही है? क्योंकि अगले साल आने वाला है 2024 में लोकसभा का चुनाव। उससे पहले विपक्ष जो है वो एकजुट होना चाहता है और इन्हीं मुलाकातों पर केंद्रीय मंत्री और बिहार से आने वाले भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर GIriraj singh की भी प्रतिक्रिया सामने आई है। उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको विस्तार पूर्वक इन बैठकों के बारे में बता दें। सबसे पहले Rahul Gandhi Mallikarjun Kharge से मुलाकात हुई और उसके बाद अब नीतीश और तेजस्वी यादव का ये जो दौरा है, ये लोकसभा चुनाव 2024 से पहले विपक्षी दलों को एकजुट करने की कोशिश के रूप में इसको देखा जा रहा है। बुधवार की शाम को दोनों नेताओं ने Delhi के मुख्यमंत्री और Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind kejriwal से मुलाकात की। Arvind kejriwal ने मीटिंग के बाद कहा कि इस समय देश मुश्किल दौर से गुजर रहा है, ये जरूरी है कि देश की सब विपक्षी पार्टियां यानी जितनी अपोजिशन पार्टियां हैं सब साथ आकर सरकार को बदलें। नीतीश कुमार ने जो पहल की है हम उसके साथ हैं। तो यानी कि एक संकेत दिया है कि क्या Aam Aadmi Party जेडीयू आरजेडी के साथ खड़ी है। वहीं Arvind kejriwal ने आगे कहा कि इस वक्त देश में आजादी के बाद की सबसे भ्रष्ट सरकार है, केंद्र के खिलाफ हम सबको मिलकर रहना होगा। अब देखिए, ये जो कमेंट सामने आया कि इस समय सबसे भ्रष्ट सरकार है, वही Arvind kejriwal हैं जो अब से अब 10 साल पीछे चले जाएं, अन्ना आंदोलन जब चलता था जन लोकपाल बिल के लिए, उस समय सबसे भ्रष्ट कौन होता था? लालू यादव सबसे भ्रष्ट होते थे इनके मुताबिक, शीला दीक्षित सबसे भ्रष्ट होती थी, लेकिन उसके बाद अब वो साफ पाक हो चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो यही Arvind kejriwal हैं जिन्होंने तमाम बड़े-बड़े आरोप लगाए थे, नितिन गडकरी से लेकर अरुण जेटली से लेकर के शिरोमणि अकाली दल के नेताओं पर, मजीठिया पर। उसके बाद क्या हुआ? भ्रष्टाचार के आरोप लगाए, जब मानहानि का मुकदमा हुआ कि सब झूठे हैं, उसके बाद आकर के माफी मांगनी पड़ी थी Arvind kejriwal को। और अब क्या कह रहे हैं कि सबसे भ्रष्ट सरकार इस समय चल रही है आजादी के बाद से। ये कौन बात कर रहा है? Delhi का मुख्यमंत्री, जिसकी Delhi की सरकार के कई सारे विधायक, कई सारे मंत्री, आप सब जानते हैं कि कैसे भ्रष्टाचार के आरोपों में लिप्त है और कार्रवाई चल रही है। दो कैबिनेट मंत्री जो थे आज से एक साल पहले, वो इस समय तिहाड़ जेल के अंदर बंद हैं, सत्येंद्र जैन और Manish Sisodia, Aam Aadmi Party में दूसरे नंबर का कद रखने वाले व्यक्ति, वो भ्रष्टाचार नहीं दिखेगा उस समय तो एक कट्टर ईमानदार हो जाते हैं, भगत सिंह बन जाते हैं। वहीं Arvind kejriwal से मिलने के बाद नीतीश कुमार ने कहा कि हमारी पूरी बातचीत हो गई है, तय हो गया है कि विपक्षी एकता के लिए हम साथ मिलकर काम करेंगे, सभी पार्टियों को एकजुट करेंगे। Arvind kejriwal से नीतीश कुमार की मुलाकात के दौरान राघव चड्ढा, Sanjay Singh, तेजस्वी यादव वो तो मौजूद थे ही, और साथ साथ में मनोज कुमार झा भी इस बैठक के दौरान मौजूद रहे।
NitishKumar से मुलाकात के बाद Arvind kejriwal ने दो बड़ी बातें कही, दो बड़े बयान Arvind kejriwal के सामने। आइए आपको विस्तार पूर्वक दोनों के बारे में बताते हैं। सबसे पहले Arvind kejriwal ने कहा कि देश में इस समय एक आम आदमी के लिए, देखिए यहां पर पोर्ट्रे वो कर रहे हैं आम आदमी को, कि एक आम आदमी के लिए अपने घर का खर्चा चलाना मुश्किल हो रहा है। अब बहुत जरूरी है कि सभी विपक्ष और सारा देश एक साथ आकर केंद्र सरकार बदले। ऐसी सरकार आनी चाहिए जो इस देश को विकास दे सके, देश के लोगों को उनकी समस्याओं से मुक्ति दिला सके। अब देखिए, इसमें जो विकास की बात की जा रही है, जब Delhi में हम विकास की बात करते हैं तो उस समय तो सारा ठीक रहा, Arvind kejriwal केंद्र सरकार पर फोड़ देते हैं कि केंद्र सरकार काम ही नहीं करने दे रही है, एलजी काम ही नहीं करने दे रहे हैं, हम काम ही नहीं कर सकते। बहरहाल अब दूसरी क्या स्टेटमेंट सामने आई Arvind kejriwal की? Arvind kejriwal ने कहा कि NitishKumar ने सभी विपक्षी दलों को इकट्ठा करने की पहल की है, हम पूरी तरह से उनके साथ हैं। अभी आप लोगों के मन में ढेर सारे सवाल होंगे, उन सवालों के जवाब एक शाम की मुलाकात में नहीं दिए जा सकते। जैसे जैसे रास्ते में चलेंगे वैसे वैसे आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। लेकिन इस वक्त सवाल सबसे बड़ा यही है और वो वाजिब भी है कि आखिरकार ये सभी नेता मिल तो रहे हैं, लेकिन चेहरा कौन होगा? अगर विपक्ष एकजुटता की बात कर रहा है तो केवल ये तीन चार पार्टियों से विपक्षी एकजुटता सामने नहीं आती, क्योंकि ये केवल बिहार और इस समय Delhi के बीच में राजनीति चल रही है। क्योंकि पिछले साल सितंबर में भी NitishKumar ने Arvind kejriwal से मुलाकात की थी, लेकिन उसके बावजूद अगर बात करें बहुत सारी ऐसी क्षेत्रीय पार्टियां हैं जिनको साथ में अगर नहीं लाते हैं तो विपक्षी जो है एकजुटता नहीं दिखाई देगी। वहीं इसी बीच केंद्रीय मंत्री GIriraj singh का भी बड़ा बयान सामने आया, प्रतिक्रिया उन्होंने दी है इस मुलाकात के बाद। GIriraj singh ने कहा कि हर कोई प्रधानमंत्री बनना चाहता है, इसमें NitishKumar प्रबल भी हैं। ये भी कहा उन्होंने कि प्रबल हैं, वो प्रधानमंत्री बनने की इच्छा रखते हैं, इसीलिए वह Mallikarjun Kharge को मिलने जा रहे हैं, खुशामद कर रहे हैं और Rahul Gandhi से मिलने के लिए बड़ी मुश्किल से अपॉइंटमेंट मिली। कहीं ना कहीं इसमें तंज भी कसा गया। लेकिन आगे उन्होंने कहा, क्या कहा सुन लीजिए। उन्होंने कहा कि लेकिन एक चीज जान लीजिए NitishKumar जी, वो गाना नहीं है दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, 2024 का पद खाली नहीं है। अब यहां पर आप सोच सकते हैं उन्होंने वो गाना गा करके कहीं ना कहीं तंज कसा है कि दिल के जो अरमा है आपके प्रधानमंत्री बनने के, वो आंसुओं में बह जाएंगे और 2024 का जो प्रधानमंत्री का पद है वो खाली नहीं है। यानी कि साफ तौर पर बीजेपी ने इसको लेकर के स्टैंड क्लियर कर दिया कि वो आक्रामक तौर पर 2024 के लिए जो है मैदान में उतर चुके हैं और चाहे कितनी भी विपक्षी पार्टियां साथ आने का प्रयास कर रहे हैं, बीजेपी अपने जो है मैदान में आगे बढ़ रही है। वहीं आगे GIriraj singh ने बोला कि इनकी राजनीति दुर्गति होना अभी बाकी है। देखिए, GIriraj singh हमेशा जो है वो इसी तरह के नपे तुले बयान देते हैं। अब इस बयान पर आपका क्या कहना है आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। लेकिन इसी के साथ आपको बता दें कि Arvind kejriwal से पहले NitishKumar ने Rahul Gandhi से भी मुलाकात की थी। NitishKumar और तेजस्वी यादव Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge के घर जो है पहुंचे थे और वहीं पर Rahul Gandhi से बुधवार सुबह मुलाकात की थी। मुलाकात के बाद NitishKumar हों या फिर Rahul Gandhi हों, उन्होंने मीडिया से बातचीत भी की थी।
और नीतीश कुमार ने उस समय भी कहा था कि हमारी विपक्षी एकता पर बात हुई है और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टियों को एक साथ लाने की कोशिश है और हमारी सकारात्मक बातचीत हुई है, ये उस दौरान कहा था। और Rahul Gandhi ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा था कि नीतीश जी की पहल बहुत अच्छी है, अपोजिशन को एक करने के लिए, जितनी विपक्षी पार्टियां उनको एक करने के लिए इसको हिस्टोरिकल स्टेप बताया था, ऐतिहासिक कदम जो है बताया गया था कि ये देश के लिए उठाया गया है, देश पर आक्रमण के खिलाफ लड़ेंगे। वहीं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर बात की जाए तो Mallikarjun Kharge, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और Congress बिहार के अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह और उनके साथ साथ जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भी मौजूद रहे। 2024 loksabha चुनाव से पहले हो रही इस मुलाकात के बाद कहा जा रहा है कि हो सकता है नीतीश कुमार को जो है वो यहाँ पर संयोजक बनाया जा सकता है कि वो सभी विपक्षी पार्टियों को एक साथ लेकर के आएं। लेकिन इसी बीच सवाल ये उठ रहा है कि बिहार में इस समय जो हमें डिस्टर्बेंस देखने को मिल रही है, चाहे रामनवमी के बाद जो वहाँ पर हिंसा भड़की हो और चाहे वो फिर मनीष कश्यप का मामला हो, कई सारी ऐसी चीज़ें इस समय बिहार की राजनीति में चल रही हैं जिससे जो सवाल हैं वो उठते हैं बिहार सरकार पर, लेकिन उसको लेकर के कोई भी जवाब नहीं दिया जा रहा है और यहाँ पर तैयारी शुरू हो चुकी है 2024 की। अगर बात की जाए हाल ही में जो विधान परिषद का रिजल्ट सामने आया, पांच सीटों में जो चुनाव हुआ उसमें बीजेपी को जो दो सीटों पर जीत प्राप्त हुई, हालांकि जेडीयू को भी दो सीटों पर जीत प्राप्त हुई, आरजेडी का खाता नहीं खुला, एक सीट जो है प्रशांत कुमार के समर्थन से कैंडिडेट ने जीता और बीजेपी वहां उभर करके सबसे बड़ी पार्टी जो है विधान परिषद में बन चुकी है। ये भी सच्चाई है, इसको भी कहीं ना कहीं अपोजिशन को समझना होगा। और क्या इसी के मद्देनजर अब दोबारा से मुलाकात की जा रही है? लेकिन आपको बता दें बिहार में पहले से ही विपक्ष जो है वो एक साथ है। बिहार सरकार जो इस समय चल रही है उनके गठबंधन में जेडीयू है, आरजेडी है, Congress है, लेफ्ट है, तो ये सभी पहले से ही एक साथ हैं। लेकिन फिर भी उसके बावजूद यहां पर पोर्ट्रे करने का प्रयास किया जा रहा है कि देखिए पूरा देश का विपक्ष एक साथ है। लेकिन आपको बता दें कि मुलाकातें जो हैं केवल बिहार के जो मंत्री हैं विपक्ष के और Delhi में इस समय जो Congress पार्टी है या फिर Arvind kejriwal जो है उनसे अभी मुलाकात हुई है, अभी लेफ्ट से भी वो मुलाकात करेंगे, लेकिन लेफ्ट से पहले ही उनका गठबंधन चल रहा है। बहरहाल अब ये स्टेटमेंट जो सामने आई है उसके बाद GIriraj singh ने जो कटाक्ष किया इस पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। और आखिरकार इनका चेहरा कौन होगा, क्योंकि सब तो मिल रहे हैं लेकिन इच्छा सभी के मन में है। इच्छा नीतीश कुमार के मन में भी है, इच्छा Rahul Gandhi के मन में भी, हालांकि अभी सदस्यता गई हुई है, इच्छा Arvind kejriwal के मन में भी है। अब आपकी क्या राय है इस पर जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करो। इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।